हमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चेनल में दोस्तों आज की इस पीडियो में मैं आपको ऐसा तरीका बताने वाला हूँ कि आपके बाल इस 21 दिन के अंदर ही आपके बाल बहुत ही लंबे हो जाएंगे मैं स्टाम पर लिखने को तयार हूँ यदि ना हो तो फिर कहना जी हाँ दोस्तों यह बहुत कारगर नुस्का है और इस उपाई को अगर आप कम से कम 21 दिनों तक करते हैं तो 22 दिन में आप लोगों को जरूर दिफेक्ट दिखेगा और अगर आप इस उपाई से अपने बालों को धोएंगे तो 20-21 दिन के अंदर ही अंदर अंदर आपको अपने आखों के अंदर रियल्ट देखने को मिलेगा आपके बालों की लंबाई बढ़ेगी 100% बढ़ेगी केवल लंबाई ही नहीं बलकि आपके बालों की साइनिंग भी बढ़ेगी और आपके बाल विलकुल स्वाप्ट मुलाइम होंगे इतना असरदार तरीका में आपको बताने बाला हूँ और जिसी दिन आपने सीच को लगाया उसी दिन आपके बालों पर चिकना हटाएगे आपके बाल सुन्दर दिखेंगे आपको बाल बिलकुल सौप्ट दिखेंगे आपके बाल बहुत ही खुबसूरत रहेंगे तो friends अब आपको क्या करना है वो ध्यान से सुनिएगा अभी तक अगर आपने चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सस्क्राइब कर लिजेगा ताकि ऐसे ही तिफ्स आपको मिल सके और आप अपने सिहत को काफी अच्छा बना सके जिस दिन आप बाल को सैंपू से ध पाउडर को पानी में निकाल कर रख लेना है इतना उसमें पानी डाला कि आवला पाउडर दो चमच या तीन चमच जितना आपने निकाला है उस पानी में पूरी तरीके से डूब जाना चाहिए रात में इसे आप करें रात में इसे ऐसे ही रखा रहने दें और सुबह उस चान लेना है और उस पानी से आप अपनी बालो की जड़ों में मालिस करें केवल दो मिनट के लिए बस बस बालो को मालिस करें और मालिस करने के बाद दो घंटे के बाद स्विर आप अपने बाल धो लेना है और बालो में नारियल का तेल या फिर सरसु का तेल बालो में लगा आने के बाद फिर आपको जो भी हरवल सेंपू मिले, आप अपने बालो पर सेंपू कर लिजें। दोस्तों किसी भी तरह की कोई भी प्रोब्लम नहीं होगी आपके बाल तूटते हैं जड़ते हैं आपके बाल दो मुहे वाले हैं या फिर आपके बालों से चमक जा चुके हैं आपके बाल रुखे रुखे हैं पहले दिन ही आपको असर देखने को मिलेगा पहले दिन ही आपक अच्छा लगा तो लाइफ कीजिगा, दोस्तों के साथ सेर कीजिगा